नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस चैनल पर। gramin dak sevak से मल्टीटास्किंग स्टाफ में जो पदोन्नति परीक्षा होती है उस परीक्षा की तैयारी इस चैनल पर कराई जा रही है। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लें। आज हम postal life insurance के बारे में जानकारी लेंगे इस वीडियो में। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकॉन को भी दबाएं ताकि आपको भविष्य में सबसे पहले नोटिफिकेशन आती रहे नए वीडियो की। तो चलिए शुरू करते हैं postal life insurance के बारे में पूरी जानकारी पाना। तो दोस्तों, सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं होल लाइफ इंश्योरेंस को, जिसको कि हिंदी में ग्राम सुरक्षा योजना भी बोला जाता है भारतीय डाक जीवन बीमा में। तो इसकी जो एज लिमिट होती है इस पॉलिसी को खोलने के लिए जो एज लिमिट है वो है 19 साल से 55 साल। 19 साल से 55 साल के बीच इस पॉलिसी को खोला जा सकता है। और बात करें सम इंश्योर्ड की, तो मिनिमम बीस हज़ार से इस पॉलिसी को खोला जा सकता है। बीस हज़ार का सम इंश्योर्ड इस पॉलिसी का बना सकता है मिनिमम कोई भी व्यक्ति, और 50 लाख तक का सम इंश्योर्ड इस पॉलिसी में बना सकता है कोई भी व्यक्ति। और इस पॉलिसी में लोन फैसिलिटी भी अवेलेबल है। कोई भी व्यक्ति अगर चार साल तक लगातार इस पॉलिसी को चलाता है तो चार साल के बाद इस पॉलिसी में लोन की फैसिलिटी भी उपलब्ध है। और कोई अगर सरेंडर कराना चाहता है अपनी पॉलिसी को, तो वो तीन साल के बाद होल लाइफ इंश्योरेंस को सरेंडर करा सकता है। और, और अगर बात करें बोनस की, तो इसमें जो बोनस है आजकल के हिसाब से वो है पचासी पचासी रुपये पर वन थाउजेंड सम इंश्योर्ड के ऊपर, मतलब एक हज़ार के ऊपर आपको एटी फाइव रुपीज़ का सम इंश्योर्ड मिलता है। एटी फाइव रुपीज़ का सम इंश्योर्ड मिलता है। तो दोस्तों, बात करते हैं कन्वर्टिबल होल लाइफ इंश्योरेंस की। कन्वर्टिबल होल लाइफ इंश्योरेंस को ग्राम सुविधा भी बोला जाता है। इसमें जो एज लिमिट है वो होती है 19 साल से 50 साल, मतलब 19 और 50 साल के बीच इस पॉलिसी को कोई भी खोल सकता है। और इसका जो सम इंश्योर्ड रहता है वो मिनिमम बीस हज़ार से लेकर मैक्सिमम पचास लाख तक ही रहता है, जो कि होल लाइफ इंश्योरेंस के बराबर ही है। और इसमें भी लोन की फैसिलिटी उपलब्ध है, जो कि अगर आपकी पॉलिसी कंटिन्यू से चार साल चली है तो चार साल के बाद आप लोन की फैसिलिटी इस कन्वर्टिबल होल लाइफ इंश्योरेंस में या ग्राम सुविधा में ले सकते हैं। और अगर आप पॉलिसी को सरेंडर करना चाहते हैं तो तीन साल बाद आप इस पॉलिसी को सरेंडर कर सकते हैं। और जो बोनस रेट रहता है इस कन्वर्टिबल होल लाइफ इंश्योरेंस का वो रहता है पचासी रुपये पर वन थाउजेंड के ऊपर, मतलब एक हज़ार के ऊपर एटी फाइव रुपीज़ का जो है बोनस रहता है साल का। मान लीजिए आपका जो है एक लाख की पॉलिसी है, एक लाख की पॉलिसी है और आ, साल का तो पचासी रुपये के हिसाब से आपको पचासी सौ रुपये का बोनस मिलेगा एक साल का।
तो दोस्तों बात करते हैं अब एंडोमेंट इंश्योरेंस की। एंडोमेंट इंश्योरेंस को हिंदी में ग्राम संतोष पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस भी बोला जाता है, मतलब ग्राम संतोष भारतीय डाक जीवन बीमा। तो इसकी एज लिमिट रहती है 19 साल से 55 साल। 19 साल से 55 साल के बीच इस पॉलिसी को कोई भी खोल सकता है। और सम इंश्योर्ड सेम रहता है बीस हज़ार से मिनिमम और 50 लाख मैक्सिमम तक का। और इसमें लोन की फैसिलिटी भी उपलब्ध है। तीन साल के बाद, अगर तीन साल लगातार चली है पॉलिसी आपकी, तो तीन साल के बाद आप लोन की फैसिलिटी भी ले सकते हैं एंडोमेंट इंश्योरेंस या ग्राम संतोष जीवन बीमा में। और इस पॉलिसी को अगर आप सरेंडर करना चाहते हैं तो तीन साल के बाद आप इस पॉलिसी को सरेंडर भी कर सकते हैं। और इसका जो बोनस रेट रहता है दोस्तों, इसका बोनस रेट रहता है फिफ्टी एट रुपीज़ पर वन थाउजेंड, मतलब कि हज़ार पर एक साल में फिफ्टी एट रुपीज़ का आपको बोनस मिलता है। अगर आपका एक लाख का सम इंश्योर्ड हो तो आपको जो आपका जो बोनस होगा वो होगा five thousand eight hundred per annum के हिसाब से। तो दोस्तों बात करते हैं एंटिसिपेटेड एंडोमेंट इंश्योरेंस, जिसको कि सुमंगल भी बोला जाता है, जिसको कि सुमंगल भी बोला जाता है, ग्राम सुमंगल बोला जाता है। इसका जो टर्म होती है वो 20 साल और 15 साल की रहती है, मतलब कोई भी पॉलिसी 15 साल या 20 साल की खोल सकता है ग्राम सुमंगल की एंटिसिपेटेड एंडोमेंट इंश्योरेंस की। और इसमें जो मिनिमम एज रहती है वो रहती है 19 साल और मैक्सिमम एज रहता है 40 साल। और मतलब 40 साल रहती है फॉर 20 साल टर्म के लिए और 45 साल रहती है 15 साल टर्म के लिए। अगर आपने 15 साल टर्म वाली पॉलिसी खोलनी है, एंटिसिपेटेड एंडोमेंट इंश्योरेंस खोलनी है, तो हम आपका 45 साल होना ज़रूरी है मैक्सिमम। और अगर आप 20 साल की जो एंटिसिपेटेड एंडोमेंट इंश्योरेंस खोलना चाहते हैं तो आपका मैक्सिमम एज रहेगा 40 साल। और बात करें सर्वाइवल बेनिफिट की, तो 15 साल तो 15 साल पॉलिसी में 20% का जो है 6 साल के उपरांत मिलेगा, 9 साल के उपरांत मिलेगा और 12 साल के उपरांत 40% बोनस मैच्योरिटी में मिलेगा, ठीक है। और जो 20 साल की जो पॉलिसी है उसमें 20% का जो है आठ, आठ साल, 12 साल और 16 साल के कंप्लीशन में मिलेगा। और जो चालीस, चालीस परसेंट अमाउंट है वो बोनस मैच्योरिटी के दौरान मिलेगा इस पॉलिसी में। और इस पॉलिसी में जो बोनस रेट रहता है वो रहता है फिफ्टी थ्री रुपीज़ पर वन थाउजेंड, मतलब एक हज़ार पे आपको मिलता है फिफ्टी थ्री रुपीज़ का बोनस।
चलिए दोस्तों, बात करते हैं जॉइंट लाइफ इंश्योरेंस की, जिसको कि युगल सुरक्षा भी बोला जाता है। तो दोस्तों, इसका जो सम इंश्योर्ड रहता है वो सेम रहता है, बीस हज़ार से लेकर पचास लाख तक की पॉलिसी खोल सकता है कोई भी। और इसकी जो एज एज लिमिट रहती है वो रहती है इक्कीस साल से पैंतालीस साल, क्योंकि इक्कीस साल जो होती है वो एक मिनिमम एज होती है शादी करने के किसी भी पुरुष को, और जो पैंतालीस साल वो मैक्सिमम एज रहती है, ठीक है। मतलब मैक्सिमम एज रहती है जॉइंट लाइफ इंश्योरेंस के लिए। मतलब युगल का मतलब होता है दंपति, कोई पति पत्नी इस खाते को खोल सकता है, इस पॉलिसी को खोल सकता है। तो इसलिए मिनिमम एज रहती है इक्कीस साल और मैक्सिमम एज रहती है फोर्टी फाइव ईयर्स या पैंतालीस साल। और इस साल की जो जो इस जॉइंट की, जॉइंट लाइफ इंश्योरेंस की जो मैच्योरिटी या टर्म रहती है वो रहती है बीस साल मैक्सिमम, और मिनिमम रहती है पाँच साल। आप पाँच साल या की पॉलिसी भी खोल सकते हैं और मैक्सिमम बीस साल की पॉलिसी भी खोल सकते हैं। और इस पॉलिसी में आपको तीन साल बाद लोन की फैसिलिटी भी मिलती है। अगर सरेंडर करना चाहते हैं तो तीन साल बाद आप इस पॉलिसी को सरेंडर भी कर सकते हैं। और इसमें जो बोनस रेट रहता है वो रहता है fifty eight rupees per thousand rupees. तो एक लाख के ऊपर आपको फिफ्टी एट हंड्रेड का जो है बोनस मिलता है। और बात करते हैं लास्ट पॉलिसी की, जो कि है चिल्ड्रन पॉलिसी। चिल्ड्रन पॉलिसी या बाल जीवन बीमा। बाल जीवन बीमा खोलने के लिए बच्चे की जो उम्र होती है वो पाँच से बीस साल के बीच होनी चाहिए। और इसमें यह भी बात ज़रूरी रहती है कि जिस चिल्ड्रन की पॉलिसी खोलनी है उसके पेरेंट्स की भी भारतीय डाक जीवन बीमा में कोई पॉलिसी हो। तो इसका जो सम इंश्योर्ड रहता है वो रहता है तीन लाख, और इससे मतलब तीन लाख का जो सम इंश्योर्ड तक चिल्ड्रन पॉलिसी को खोल सकते हैं। और जो पॉलिसी होल्डर के जो पेरेंट्स होते हैं उसकी उम्र पैंतालीस साल से ऊपर नहीं होनी चाहिए। और इस इस जो पॉलिसी में है वो लोन की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है। तो आपको क्वेश्चन आ सकता है परीक्षा में कि किस जो पॉलिसी में लोन की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, तो वो है चिल्ड्रन होल, जो चिल्ड्रन पॉलिसी के मतलब अंडर आता है वो लोन फैसिलिटी के अंडर नहीं होता है। तो दोस्तों ये इस पॉलिसी में सरेंडर भी अवेलेबल नहीं है और जो आ, रहता है इसका जो बोनस रेट वो रहता है fifty eight rupees per annum, जो कि एंडोमेंट इंश्योरेंस के बराबर है, ग्राम संतोष के बराबर इसमें जो है बोनस रेट मिलता है। तो दोस्तों तो दोस्तों ये था आज का टॉपिक पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस, जिसको कि डाक जीवन बीमा भी बोला जाता है। अगर आपको ये टॉपिक अच्छा लगा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें, और अगर आप भविष्य में ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो बेल के आइकॉन को भी प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।